यार एक काम करो पास्टो काई डाल दो क्यों बार बार रेडियो स्टेशन चेंज कर रहे हूँ? कब से कोशिश कर रहे हूँ कि अच्छा काना लगाओ लेकिन हर स्टेशन पर भाजपा सरकार के विज्यापन खतम होने का नामी नहीं लेते वो देखो पेट्रोल संचुरी मार रहा है वो गैस सिलेंडर 900 के उपर पहुच गया और ये भाई साब या खड़े खड़े बस मुस्कुरा रहे हैं बार बार स्टेशन चेंज करने से कुछ नहीं होगा इस बार एक काम करते हैं ये विज्यापन वाली भाजपा सरकारी चेंज कर देते हैं कॉंग्रेस के सार वक्त है बदलाव का कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का आप देख रहे हैं तखल लियूद महासमुद की चुनावी सभा में कॉंग्रेस के राष्टे अद्यक्ष राहूल गांधी आज बीजेपी पर जमकर बरसे राहूल गांधी ने जनता से कहा कि बीजेपी की सरकार ने आपका धन शीन कर उद्योग पतियों को दिया है बीजेपी के नेताओं ने सब के सामने खुल कर चोरी की है महासमुद के कॉंग्रेस प्रत्याशी बिनोध चंद्राकर की चुनावी सभा में कॉंग्रेस के राष्टे अद्यक्ष राहूल गांधी ने कहा कि प्रधान मंतरी भ्रस्टाचार की बात करते हैं रमान सिंग के बेटे 36 गड़ का पैसा वनामा में डालते हैं पर प्रधान मंतरी कुछ नहीं बोलते हजारों करोडों 36 गड़ जनता का रुपया चिट फंड को जाता है किसानों को बीमा का पैसा नहीं मिला बीमा का पैसा चीन कर अने लंबानी का प्रधान मंतरी ने तीन लाख पचाल सहजार करोड रुपया माफ कर दिया पर किसानों का करदा माफ नहीं हुआ। जो बादे मोदी व रमन सिंग की सरकान ने पूरे नहीं किये हैं उसे कॉंग्रिस पूरा करेगी। साथ ही कहा कि नोट बंदी में कोई करोड पती लाइन में नहीं लगा। प्रधानमंतरी ने नोट बंदी पर कहा था कि नोट बंदी तकिये के नीचे से पैसा चीना है पर हकीकत में नोट बंदी ने गरीब माताओं के तकिये के नीचे से पैसा चीना है। आरोप लगाते हुए राहुल गांदी ने का हकी, 36 गड के PDS घोटाले का पैसा रमन सिंग बहुन की पत्नी को मिला है। आप देख रहे हैं तखल्यों यार एक काम करो पासो करें डाल दो क्यों बार बार रेडियो स्टेशन चेंज कर रहे हूँ कब से कोशिश कर रहे हूँ कि अच्छा काना लगाओ लेकिन हर स्टेशन पर भाजपा सरकार के विज्यापन खतम होने का नामी नहीं लेते बार बार स्टेशन चेंज करने से कुछ नहीं होगा इस बार एक काम करते हैं ये विज्यापन वाली भाजपा सरकारी चेंज कर देते हैं कॉंग्रेस के सार वक्त है बदलाव का कॉंग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का